Are you preparing for UGC NET or any other PSU exam? Join the best course on Tutelage Academy app now. Hello friends, welcome to Tutelage Academy. Bail, Bharat Electronics Limited Provencionary Officer HR का जो अभी अभी एक्जाम हुआ, उसका expected cut-up बताने वाला हूँ, आप सब का बहुत ज़्यदा दिमान था, तो एक cut-up मैं अभी बताने जा रहा हूँ, पकेने. उसके पहले बतादू कि अगर आप UGC NET Labor Welfare Code 55 से प्रिप्रेशन कर रहे हैं, या फिर किसी भी PSU HR का प्रिप्रेशन कर रहे हैं, तो Tutelage Academy पे बेस्ट अनलाइन कोर्स आप जोईन कर सकते हैं, जो कि content जो है हमारा एक्दम quality content है, अगर Tutelage Academy का कोर्स जोईन करते हैं, तो आपके selection के चार्ट से ज्यादा हो जाती है, और सबसे ज्यादा last four year से हम लोग result दे रहें, PSU HR का इक जाम हो, या UGC NET का हो, या GRF हो, ओके, तो आप कोर्स जोईन कर सकते हैं Tutelage Academy पे, Tutelage Academy का है, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, एपल स्टोर के लिए नूचे लिंक गया है, डिस्क्रिप्शन में, वहाँ क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ भी query हो तो इस नमर पे call कर सकते हैं, आप words up कर सकते हैं, और जून 2024, कर सकते हैं, तो देखें, आगे बरते हैं, कटफ के उपर, तो कटफ के पहले मैं बता दू कि एक्जाम का लेवल जो था, वह मौडरेट लेवल था, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं था, और टोटल 125, question 125 marks का था, और इसमें पोस्ट जो था, इसमें पोस्ट 12 था, और आप सभी से पोल भी करा था, वोटिंग करा था, बहुत सारे स्टूडेंट से मैंने बात भी किया, कि एक्जाम कैसा था, तो उसके basis पे आपको cut-up बताने जा रहा हूं, मालने जहें, वन इस्टू थी के रेशियो में अगर इंटर्व्यू कॉल, डॉक्मेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाते हैं, तो 36 तू 40 एस्टूडेंट को कॉल करेंगे, इंटर्व्यू के लिए और डॉक्मेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो अब बात करते हैं, कि कितने cut-up जाएगा आपको इंटर्व्यू और डॉक्मेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो अन्रिजर्व का जो एक्सपेक्टेट कटफ है, 98 to 103 कटफ जा सकता है, EWS का 93 to 95 कटफ जा सकता है, और OBC जो है, उसका 95 to 98 कटफ जा सकता है, और ST के टेग्री जो है, उनका 83 से लेकर 86 तक कटफ जा सकता है, और ST का 82 to 83 कटफ जा सकता है, और PWD में 20 types of PWD candidate होते हैं, तो चेटेग्री ज्रिजर्व उन्रिजर्व उसमें बहुत सारा वैरी करता है, तो उसका कटफ जो है, उसमें 72 to 80 कटफ जा सकता है, यह यह वह सकता है कि P WD का cut up इस से भी कम हो सकता है औरि 65 तक भी cut up हो सकता है P WD का तो इसके बारे में फोरा सा कम analysis सकता जिसके का cut up इसका बहुत fluctuate होता है किसे विज्वार्जाद में बाकी यह आपको जो marks बता है इसने बीच में expected cut-up का हमारा idea है और अभी तक इतने भी expected cut-up बता है nearest हमेशा उसी type से cut-up रहता है तो यह cut-up रहेगा और अगर बात करें कि final selection कितने marks पे हो जाएगा तो जो भी cut-up जाता है आपका जैसे 98 cut-up है अगर arm reserve का मान लिजे 97 cut-up जाता है और आपको marks मान लिजे इससे 5 marks जादा है यानि 102 marks है तो आपके selection के chances जादा रहता है जितना भी cut-up जाता है उसका 5 marks है आपका जादा है तो selection के chances जाता है boundary पे हैं एक दो marks है तो समझे कि आपको बहुत ज्यादा अच्छा से interview में fight होने वाला depend करेगा कि interview पे ऐसे आपके marks ज्यादा भी है तो आपको interview के depend करता है ओके अगर 10-15 marks अगर ज्यादा है cut-up से तो interview आपका थोड़ा भी खराब दी जाता है तो भी आपका selection हो सकता है तो यह रहा cut-up और और दुसरे exam का preparation कर रहे है कोई भी PSU का तो आप टुटलेज academy का app जो है डाउनलोड कर लेजिए और वहाँ पे जो है course च्वाइन करके preparation start कर दीजिए ओके और कुछ भी query हो तो आप comments कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब किजिएगा PSU HR का हमेशा information जो है notification है new recruitment recruitment का हमेशा हमेशा हम लोग देते रहेंगे okay thank you for watching this video are you preparing for UGC net or any other PSU exam join the best course on tutelage academy app now